क्या फर्क पड़ता है इस देश का राजा राम हो या रावन क्या फर्क पड़ता है इस देश का राजा हिंदू हो या मुसल्मान जनता तो पिचारी जिन्दा लाश है हिंदू होगा तो जला देगा मुसल्मान होगा तो दफना देगा झाल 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 मैं विश्वनाथ प्रसाद, डिरेक्टर ऑफ सोशल सेक्यूरिटीज, अपनी पत्नी और बच्ची को सुरक्षा देने में अस्समर्थ हो, यहां के खोकली विवस्था, रशासन, और नयाए पाले का, सब्ताधारियों के रखेल बन चुकी है, अशासन पर दुशासन हावी हो गया है, मैं रूस मरता रहा, एक एक इंच, आज सारी चीजों से मेरी आस्था उट गई है, अब यह घुटन और बरताश नहीं होती, जीने का कोई भी मकसद नहीं बचा, आज नीती आत्माहत्या कर रही है, आज न्याय आत्माहत्या कर रहा है, आज विश्वनात् प्रसाद आत्माहत्या करने पर रहा है, नए, दिस इस वेरी सैड मिस्टर प्रधान, मिस्टर विश्वनात् प्रसाद हमारे बहुती कैपेबल ओफिसर थे, उनकी बीवी के साथ बलातकार हुआ, और वो भी एक सिटिंग MLA के बेटे के हाथ हूँ, क्या अब हम लोगों को ये दिन देखने पड़ेंगे, जहां लोगों के पास एक ही आखरी रास्ता रह जाता है, खुदकुशी करने का, अपने इतने सालों के सर्विस में, मैंने तो ऐसा कभी नहीं देखा, आपका साथ देंगे, ए द्यालू भाईया, मामला वड़ा अच्छा है, उठा ले क्या, का रे, तुम लोग का बहुत मन कर रहा है का, पहाँ द्यालू भाईया, चाल उठा के ले चलते हैं बंगले पर, अरे, पगड़, कौण हो तुम लोग, छोड़ो मजे, छोड़ो, छोड़ो मजे, छोड़ो, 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 आपचे, आपचे, कर दो, पिस आप, इस शहर्क बहुत खातरनाक है, हर रोज नेता लोग यहां पर, कानून से खेलते हैं, और वर्दी को अपनी रखेल समझते हैं कानून को खेल और वर्दी को रखेल समझने वाले हिच्डों को बहुत जल्द उनके अंजाम तक पाँचाऊंगा मैं पाँचाचाची कर दो कर दो कर देख लेंगे तुमको छोड़ेंगे नहीं चल भाग करता चल अंगूठा लगा साब हम आपको किती वार बोल चुक bell हैं हम ने जानते आप क्या करण हैं हम नक्षालवादी नहीं हुशा अरे मेरे आश्रम के आदमी को क्यों बंद करके रखा है मुझे बताओ तो सही अभी मन्यू तुम नमस्ते योगी जी यहां आज मेरा ट्रांसफर हुआ है लेकिन आप यहां क्या कर रहे है बेटा वो इन्होंने इन्होंने मेरे आश्रम के एक लड़के को गेरफ्तार कर लिया और और मेरे वो नक्सलवादी है जूट जूट मत बोलो किसी बेकसूर को अपने मतलब के लिए गेरफ्तार करते हैं और ऊपर से उसे नक्सलवाद ही कहते है करमत कीजिए मैं देखता हूं अगर तु इस कबूल नामे पर अंगुठा नहीं लगाएगा तो कल अपने घर वालों की चिता जलते हुए देखेगा तुम आज से तुम मुझे सर और आप कहकर बात करोगे मेरा नाम अभिमन्यू सिंग है ठीक है सर कौन है सर ये नक्सलवादी है हम इससे पकड़ाओ उसे पकड़कर तुमने बहुत मेहनत किया अब कोट ले जाने की मेहनत मैं करता हो लेकिशन हमिसे पकड़ाओं अब ज़रा निकलने की महनत करेंगे और ये बटन बंद रखा करो ठ इस असुरा भी गलट टाइम पर टपका तुम्हें क्यों गिरफ़तार किया अब कहां बताए सरकार हम तो यहां आई थे जोगी जी को बताने के लिए उनका आशिरवाद लेने के लिए कि हमरे यहां बिटिया पैदा हुई है नजाने कहें हमको पकल लिए गया वापस जाना चाहोगेख उसदेब आउप एक हम संजये ले में जाओ मैं कहारा हूं जाओ मैं आजमें हमको मालूम है आप हमको जेल में डाल दीजिए लेकिन मारिए नहीं हमको मालूम है जैसे हम यहां सचलेंगे उपको गॉलिभा देंगे कि विट preach लो, जाओ, अपनी बच्ची के बास जाओ, जाओ साभ अपका है अपको आए हुए यहाँ चंद घंटे नहीं हुए और आपने आते ही एक नकसलवादी को छोड़ दिया इसी बात का तो अफसोस है सर, काश मैं यहाँ पहले आया होता, कुछ और बेगुनाहों को जिन्दगी मिल जाती मिस्टर सिंग, आप पहलिया मुझाना छोड़िये, आप किस पार में और क्या कहना चाते हैं सर, मिस्टर ब्रिजबूशन से पूछे हम कुछ समझे नहीं सर चलिए, मैं ही समझाता हूँ काफी मेडल्स कमाएं आपने मिस्टर ब्रिजबूशन जरूर ये नकसल वादियों को पकड़ने के लिए होंगे बिलकुल सर काफी अच्छा तरीका अपना हैं आपने ये क्या हो रहां मिस्टर सिंग अभी बताता हूं सर गरीब बेगुना लोगों को किरफ़तार करके उन्हें टरा कर ये उनसे कबूल करवाते हैं कि वो नकसल वादी है यही है इनके फूले वे सीने का राज क्या आप बकवास कर रहे हैं सर ये बकवास नहीं है मिस्टर ब्रिजबूशन मैंने अपनी आखों से देखा है कि आप उस आदमी के साथ क्या कर रहे थे अगर मैं एक उफिशल रिपोर्ट कर दूँ तो आप सस्पेंट हो जाएंगे कमिशनर साब मैं सिर्फ अपना फर्ज निभा रहा था आप इन्हें अपना फर्ज समझा दीजे थांक्यू मिस्टर सिंग आईए मैं आपको किसी से मिलवाना चाहता जी प्लीज कब आईए मिस्टर सिंग ये है मिस्टर परधान से भी आई के ये दिली से आये है और ये है मिस्टर सिंग यहां के स्पी आज इनकी पोस्टिंग यहां पी हुई है अब प्लीज बैठेए ना आप लोग जी मिस्टर परधान ये रही आपकी इस केस में कुछ खास बात है जो भी हो मज़े सिर्फ वो फैक्स शाहिए तो बात ऐसी है आई इस आफिसर विश्वनात परसाद ने आत्मत्य कर लिया है उसकी पत्नी एक बदचलन नौरत है और उसकी असलियत पति विश्वनात परसाद अच्छी तरह जान चुका था मगर व पलातकार का आरोप लगाया गया है वो यहां के एक इजददार घर का शरीफ लड़का है वो भाग यहां से इसलिए गया है क्योंकि सारा पब्लिक ओपीनियन उसके खिलाफ है क्या हम उस औरत से मिल सकते हैं अहां क्यों नहीं आप चाहें तो आज जाकर उसे मिली जाएं हां जो हुआ बुरा हुआ होनी को कौन टाल सकता है तुम धीरिज रखो सब शांती से निपड़ जाएगा सिर्फ तुम्हें अपनी जबान पर ताला लगाना होगा बाकी सब मैं समाल लूगी वैसे बात को इतनी आगे बढ़ाने की जुरत क्या थी हां तुम अपनी जबान पर काबू रखना समझ गई पैसे भी तुम्हें अपनी बेटी का ख्याल रखना है असलियत क्या है यह बताना बहुत मुश्किल है जहां तक मैं जानता हूँ विश्वनात प्रताप का परिवार बहुत सुकी था देखिये ना आज वो इस दुनिया में नहीं है यहां तक कि उसकी बीवी भी नहीं के बराबर है उनकी निजी जिन्दगी में क्या हुआ होगा उसका तो हम सिर्फ अनुमान ही लगा सकते हैं हाँ लेकिन अलग अलग लोगों ने जो बातें देखी और सुनी वो मुश्टक पहुची है क्योंकि लोग जानते हैं कि अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना मेरा धरम है बस नमस्कार आप नए CBI ओफिसर प्रधान है ना इस नए जिम्यदारी के लिए बहुत-बहुत मुबारक क्या बात है क्या बात है वर्दी धारी और आंदोलन कारी साथ-साथ ठीक उसी तरह जैसे बलात कारी और सत्ताधारी साथ-साथ है प्रधान जी प्रधेश की हालत बहुत पेचीदा होती जाए और फिर सेंटर और इस्टेट का रिष्टा तो आप समझते हैं इसलिए आप जो भी कदम उठाएं सोच समझ कर उठाएं मैं चलती है नमस्कार आईए चलिए बेटी ये लोग तुमारी मदद करना चाहते हैं क्या इनकी मदद मुझे वो लोटा सकती है जो मैं खूचुकी हूँ इनसे कहीं आसे चलिए बेटी बेटी मेरी बात तो सुनो बेटी देखे मैडम आप पर जो बीत रहे हैं सिर्फ आप ही जानती हैं आप ही उसे महसूस कर सकती हैं हम तो सिर्फ यह चाहते हैं कि आपका ये दर्थ थोड़ा कम कर दें और यह तभी होगा जब कुसोरार को सजा मिलेगी और आपके इस तरह निराश होने में उन लोगों की जीत है और इस जीत में सिर्फ आपकी नहीं हम सब की हार हैं और मुझे हारना बिल्कुल पज़ने मैं जानता हूं जो मैं आपसे कहने वाला उससे आपको तकलीफ होगी और इसके लिए मैं माफी मांग रहा हूं लेकिन उन लोगों को सजात दिलवानी है आपको उस हादसे के बार में जरूर बताना होगा जब उनका तबादला है शहर में हुआ था हम दोनों कितने खुश्ट है कर दोनों कितने खुश्ट है देखा है मैंने तो देखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार देखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार सुब़ शाम रात दिन करो इंतजार देखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार सुब़ शाम रात दिन करो इंतजार देखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार सुब़ शाम रात देखा है मैंने दिलबर की आँखों में प्यार पाहों में भर की हद से गुजर के ठहरो जरा मैं जूम लूँ कहती है मेरी बेताबियां मैं तेरे लबों को चूम लूँ मेरे महबूबस लगों मस्तानीस मासं को क्या हो गया हो गया क्या मस्ती लाई है ससा निसा क्या मस्ती लाई है आब के बहार देवाने दिल बर की आँखों में प्यार सुबर शाम रात दिन करूं इंतिजार बेकरारियों में भी आ गया करार देखा है मैंने तो पहली बार दिवाने दिल बर की आँखों में प्यार हुआ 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 परकों में बंद कैसी हया है साजन तुझे नहीं पता सासा में साथ हांके गले से मुझको लगाने छाया है इश्क का नशाब कैसा है दीवानापन प्यासी प्यासी है धड़कर मैं क्या करूं क्या करूं जानम पे कर दूँगा जानम पे कर दूँगा मैं जानिसार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार देखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार दीखा है मैंने तो पहली बार दीवाने दिलबर की आँखों में प्यार आँ कुंती चलो सुना बिटे शबाश ड्राइवर तुम समा निकालो अरे कौन है जब पूछे तो से कौनों तुम लोग और यहां क्या कर रहे हो बिदक जागी खाएगे नहीं चुपरी थोड़ दिर ले बेटा ले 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 तुमसे बात कर रहा हूं यह घर हमें अलोट हो चुका है जलो निकला यहां से हाँ हम हम यहां से निकले का है बड़ी मालकिन को जानते आप हम नहीं चानते किसी बड़ी मालकिन मालकिन को आप अपना सामन अलग से रखवा दीजेगा अलग देखिए हम यहां बहुत दिना सुरा रहे हैं ऐसे केसे खाली कर दे हम तो यहीं रहेंगे बस यह तो नहीं होगा यह सरकारी मकाना तुम्हारे बाप की जैदाद नहीं उपर से सर उठाके बात कर रहां पत्तमीज चलो अपना बोरिया विस्तरा बांदो और दफ़ा हो जाए सुनिए सुनिए मेरी बात सुनिए हम यहां से जाने वाले नहीं हैं आप जाकर बड़ी मालकिन से बात कीजिए उधर सामने वाले मकान में जाए यह बड़ी मालकिन कौन है यहां के रामिश्वरी बर्मा मंत्री है यहां की मंत्री रामिश्वरी वर्मा ठीक है कुंती अभी कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना आपको यहां नहीं माडम कोई दिक्कत नहीं है बस आप से दर्ख्वास थी हाँ बोलिये जो सामने वाली कोठी है यह मुझे लौट हो चुकी है और मैं यहां पर जल से जल शिफ्ट करना चाहता हूं मगर वहां पर कुछ लोग पहले से डेरा डाल कर बैठे हैं और कर तो कोई और मकान देख लो मकान की कोई दिक्कत नहीं है यहां मकान तो बहुत मिल जाएंगे हमारे लोग रह रहे ना उसमें मैडम आपको पता होगा कि यह आपका या किसी का नीजी मकान तो है नहीं सरकार न कि यह मकान आपको नहीं मिल सकता आप कमाल कर रही है मैडम हम आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं और आप उक्षण कर रहे हैं मकान हमें तुरंट खाली चाहिए देखो, क्या नाम बता है अपने? विश्वन्त प्रसाद हाँ, देखो प्रसाद जी काईदा तो जो हम बोलते हैं वो होता है और कानून जो हम करते हैं चाहिए, आप नए आए हैं, इसलिए इस बार आपको छोड़ दे चाहिए आप यहां से कानून हमें मत सिखाईए हम भी एक आए है इस आफिसर हैं अब हम आपको दिखा देंगे कि सरकारी मकान कैसे खाली करवादे हैं पता नहीं क्या समझती अपने आपको कहती हमें मकान नहीं मिलेगा जैसे उसके बापका राज है देखें आप खामका परिशान हो रहें हम यहीं रह लेंगे क्यों भई यहां क्यों रहें हम सरकार ने वो मकान हमें दिया है उस पर पूरा अधिकार हमारा है मैं वो मकान ज़रूर लेके रहूंगा लेकिन बात क्या हूई वो तो बताएए मुझसे कहती है मैं जो करती हूँ वही कानून है और जो कहती हूँ वही काईदा ऐसा मैं नहीं होने दूंगा I will fight for my rights देखिए मकान की चिंता मत कीजिए मकान तो मिल ही जाएगा भाद यह नहीं है कुंती बात असूल की है अच्छा खासे मकान को तबिला बनाके रख दिया हूं लोगोंने पापा पापा आप मम्मी को डाट क्यों रहा है अच्छा अंदर चलिए मैं आप दोनों के लिए खाना कि अच्छा इस पता बता दीजें ना बड़ा देर से ढूंड रहे हैं अच्छा पूल मैगजिन लोड़र पिष्टेल है अपनी सलामती चाहते हो तो गारी से उतर कर भागो लो जी कमप्लेन हम लिख लिया हूँ अब आप जा सकते हैं लेकिन ज्यादा उमीद मत रखिएगा फिर भी साफ देखिएगा अगर कुछ हो जाए तो हम ठीक है देखेंगे ठीक है एक मिनट जी यहां कमप्लेन लिखाने से कुछ नहीं होगा समझे कुछ नहीं होगा थोड़े दिन के बाद फाइल आइसा ही क्लोज हो जाएगी आपको अपनी गाड़ी वापस चाहिए तो सीधा सीम साब के पास जाके फरियाद करो पुलीस इमामलामा तुम्हारी कुछ करता है का कहती है आप यहां रुकिए मैं सीम साब से पूछ के आता हूं कि अगा है कि हम्री गाली सीम साब का बंगलें कैसे पहुंच गई अब लूस में से अब यहां अब इस अब बासेव साब तक थोड़ी पहुचेगा कैसे कैसे लोग कहीं यहां पर जो बुलायों है अरे रगवा अम्रेख फरयात हो जो उज्यर हम सरमानी मिश्रा हैं हम ने तो काय सरमानी यह उठा लिए लिया सब तो एका पुलिस टेशन है अरे थाना में जाके कंप्येंट लिखा ही है न यहां काए है हुजूर हमना गाड़ी आपका ही बंगले में खड़ा हुआ है वो जो बुलुवाला मारूती है ना वो हमरा ही है और यह बाबू सहाब बंदू कनोक में उठा के लाए हैं यहां कारे देलुआ तुमसला अपना पराया नहीं पैचानता है चल गाड़ी वापस करें इनका देदे सरकार मगर उजो अगर मगर क्या करते गाड़ी वापस करना देखें मिश्राजी हस रहा है अब क्या है बच्चा है बहुत महनत किया है बेचारा आप एक काम करिए चाय पानी के वास्ते इसको कुछ दे दीजिए दे दीजिए भाई पचास ताठ हजार रुपया नमस्कर जी आप मैं रामेश्वरी बर्मा मेरे पती घर पर नहीं है मै मैं जानती हूं फिर भी यहां क्यों आई हूं दरसल मेरे बेटे का जनम दिन है और मेरे कॉंस्टूंसी वालों ने एक जलसा रखा है मैं चाहती हूं कि आप भी वहां आए देखें मैं ओहो लगता है मेरे और प्रसाजी के बीच हुई अनबन से आपको बहुत तकलीफ आजकल के जमाने में ऐसी भावना कहां दिखती है मिसिस प्रसाद मैं आपसे कुछ कहना चाहती हूं मुझे आपके पती से कोई दुश्मनी नहीं और मेरे ख्याल से उन्हें भी मुझसे कोई बैर नहीं फिर भी अगर मेरी वज़े से आप लोग को कुछ तकलीफ हुई हो त देखिए आप माफी मत मांगें तो मैं ये समझू कि आप आ रहे हैं जी आप चब इतना कही रही हैं तो थोड़ी देर के लिए आ जाओंगे धन्यवाद वैसे ये पहली बार है कि मैं खुद किसी को न्योपता देने आई हूं मैं आपकी रा देखूंगी हां हाये क्या चाल है तोरी हाये छोड़ी गोड़ी गोड़ी हाये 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 अरे बड़ी कटिली है रे तू मज़ा होई दे होई दे घर में गली में नदी में नारे तुमें हो मज़ा होई दे चना के खेत में वोई माचा हूए ठी कर्तिमे माचा हुए बूए गई माचा हुए बूए ओूए बूए ये माचा हुए बूए ठी कैसे हमारी मुलागा कैसे हमारी मुलागाद होगी दिल में जो हाई कैसे वो बात होगी बचना है मुश्मिल जहां की नजर से आओ चलो भाग जाए इधर से घर में गली में नदी में नारत में हर में गली में नदी में नारत में हमजा होई ले हमजा होई ले हमजा होई ले कर दो कर दो दो । कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो मज़ा हुः तैने, घरमी, गली में, नदी में, नारेत में मज़ा हुः दे, मज़ा हुः तैने जने के केड़ में हमचा है रिखने के दित में धर में, गली में, नादी में, नारत में इतर में, खली में, नदी में, ना रथ में हो मचा होई दे, हो मचा होई दे, चने के खेतु में ओ माचा होई ले जर्डिकी के तुमे ओ माचा होई ले जर्डिकी के तुमे क्या बात है आज कुछ ज्यादा ही प्यार दिखा रहे हूं वह इसलिए कि दो दिनों तक मैं तुम्हें प्यार नहीं कर सकोगा क्या मतलब यह कि आफिस के काम से दो दिनों के लिए भाहर जाना है कब खल लेकिन दो दिनों में वापस आ जाओगे ना कोशिश करूबा सरकारी काम है और सरकारी काम का फरोसा नहीं कर सकते जनम दिन का एक खुबसूरत तुफ़ा उफ उसंग मरमर सा तराशा हुआ सफाव बदन देखने वाले उसे ताज महल कहते हैं मगर अबसौस भगैर की अमानत है एक आइस की भी क्या करे हम कोशिश करूबस अच्छा बेटा खाना जरूर खालेना कल की तरह वाफस मतलाना और स्कूल खतम होते ही सीधा बस में बैठ जाना इधार उधर मत जाना जी मम्मी यह बंटी भाईया यह माल तो बहुत टनाका है भाई कुछ उपाई करना पड़ेगा हलो जी मैं मिस्स प्रसाद बोल रही हूं साब है जी वो तो टूर पे गए वो तो कल शाम को आने वाले थे अभी तक आये नहीं वो आज शाम को आ जाएंगे अच्छा जी वो शाम तक आ जाएंगे ना हाँ वो शाम तक आ जाएंगे अच्छा रखती हूं हलो, हलो बेबी, कैसे हैं आप, तुम, शुकर है, पहचाना तो, मैं तुम जैसे लोगों को अच्छी तरह पहचानती हूँ, लेकिन शायद तुम नहीं जानते कि मेरे बती एक I.S. आफिसर हैं, हम ये भी जानते हैं, कि वो साम तक बापस नहीं आएंगे, तुम चाहते क्या ह अजी, आप कुछ आता हूँ ये क्या बत्तमीजी है, ये क्या कर रहे हो तुम? हमने तो कुछ किया ही नहीं, मगर आप जुको होगी ना, बस वही करो है, ठीक है? मुस्कुरा दीजिये ना, मुस्कुराओ इस भी बहुत इंतिरार कराया है तुम ने, भी बहुत इंतिरार किया है छोड़ दो, लोगी इस भोड़िया है जो चाप यहां से चले जाओ, परना मैं पुलीस को बलाऊंगी अच्छा, पुलीस देखे, मैं एक शादी शुदा हो रहत हूँ अरे, यही तो रोना है बेवी भगवान के लिए मुझे छोड़ दीजे इतना सरीफ आदमी नहीं हूँ मैं इतनी खुबसूरत चीज़, भगवान के लिए, ना अच्छा अच्छा पहुज जान है अच्छा बहुत जान है अच्छा बहुत गरें अच्छा आप अच्छा ही यह यह हाह हाह हाई जा जाओ उख़के हैं? भॉह जाओ उखादी है? बहुत हेकड़ी है है? हाथ पाम ही जलते हैं आपके? जाओ पॉला ना मांजा, नहीं मालेगी, है? नहीं बॉले टूब कि एक हमां वह जाल एक एक हुआ अपने आपको को मांगों कि आपको u'S कुछ बना अटकल है तुमारे कि हम इन गिए ने किस में त्रम वह संट है अब जी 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 जी…. अब जी आने मोटने है… अब कर लोग के भी अब कर सोगें अब ही ठीक है झाल था निए तो डिन में रहाइ.. आदो जी एब क्या करोगी है? बहुत जोड है, हाँ, अभी बता दाओं तुमको भगवाद के लिए मुझे छोड़ दीजी छोड़ देंगे, बेबी, छोड़ देंगे कबजे में हो वे भी पूरी तरह से टिश्किया अज़ एफ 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 अज़ एफ अज़ एफ एफ अज़ प्रॉब अज़ झाल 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 करका उन्यान पुल झाल कर वा कर झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कि कि पापा आ गे पापा आगे क्या बात है आज हमारी बिट्ञिया इतनी तेर तक बहार ही खेल रही है कितने गंदे हो गये हो चहरे पे मिट्टी भी लगयता मामी जी का है मामी की तब्यद बिगड गई थी और वो रो भी रही थी तब्यद बिगड गई थी और रो भी रही थी चलो देखते मामी का क्या हाल है आश शाबाश कुंती कुंती क्या बात है कुंती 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 कुछ नहीं थोड़ा बदंदर करा था शायद थक गई हुम कोई दवाई ली तुमने और यह अंधेरा क्यों कर रख है मुझे रौशने नहीं चाहिए कुंति तुम्हारी तब्यत खराब है मैं डॉक्टर को बलाता हूं सुनिए आप परिशान मत हुए है बस थोड़ी दिर के लिए मेरे पास बैट चाहिए मैं ठीक हो जाहूं यहीं तुम्हारे पास बैटता हूं लगता तुम बहुत ठक कही हो ऐसा करतें एक नोक्राणी रख लेते हैं तुम्हारे साहत रहेगी तुम्हारा काम भी हलका हो जाएगा थोड़ा आराम भी मिलेगा उदास भोथ हो आएस सब समालूंगी अच्छी तरह पढ़ाई करना बिटा अंदर आने को नहीं कहोगे मुझे बुरा हुआ बहुत बुरा हुआ मगर हम क्या करें बंटी को ज्यादा ही बिगड़ गया है और हम कर भी क्या सकते हैं हमारी तो वो सुनता नहीं और फिर उमर ही कुछ ऐसी है न खेर ये सब छुड़ो जीवन में तो ये होता ही रहता है और अरत को बदनामी से बचना चाहिए वो बहुत ज़रूरी है तुम तो कहीं की नहीं रहोगी है? ठीक कह रहा न हूँ? मगर घबराओ नहीं हमारा बंटी ऐसा कुछ नहीं करेगा ये क्या हो रहा है? आप यहां क्या कर रही है? बंटी तुम्हारे पत्ती और बच्चे को भी मार सकता है और उसका बाल भी बांका नहीं होगा हमारा राज है न? इसलिए तुम अपना मूँ बंद रखना इक्सक्यूज मी मैडम ये मेरी पत्नी है कोई चड़िया या चुन्मुन नहीं और अब आप ढराना और धंकाना बंद कीजिए वा भाई तुम्हारी हिम्मत की तो दाग देती हो फिर मिलेंगे बहुत जल्दी अरे जाईया जाईया दफाओ जाईया यहाँ से अरे तुम्हारी बिटिया तो बहुत सुन्दर है बिल्कुल मा जैसी विल्लू प्लीज गो सना बेटे तुम अंतर जाओ चलो बेटा कुंती तुम रोको यह रामश्वरी वर्मा यहां क्या कर रही थी वह यह बंटी कोण है कुंती मुझे पूरी बात बताओ वह यहां क्या करने आई थी वह मैं पताने ही वाली थी क्या बात है कुंती पंद WITH गबरावने मुझे पुरी बात पताओ, मुझे पुरी बात पताओ, गुंती मुझे माप करताओ, मैं लाचार थी, बेवस थी बात पताओ, मैं लाचार थी, बात पताओ, मैं लाचार थीज रवसान्स झाल झाल जाना चाहिए पैसा तो मैं पानी की तरह बहाद हुआ अलो रवी मैं प्रसाद बोल रहा हुँ प्रसाद क्या हाल है क्या बात है बड़े परिशान लग रहा हुआ यार बहुत परिशान हुआ हूँ और टेंशन में हूँ मुझे तुमारी मादद चाहिए थी क्यों क्या हो गया बाभी बच्चा थेक है नहीं सब मेरी तो दुनिया योजड़की यार कुछ ठीक नहीं है सला वो जबर्दत थी दोपेट को मेरे घर में खोज गया और कुंती कुंती का बलत कारके आरामजादेने क्या कौन है वो बोल्च सालिक अभी अंदर करवा जैते हैं उसे वही रामिश्वरी वर्मा का बेटा और उपस उसकी मां आकर हमको थमकारिया कि हम चुप रहे हैं कस्टिटी में लेकर इंकाउंटर में मां डालर सालिको वो सब तो ठीक है यार पर यह सब इलिगल है मैं ऐसा नहीं कर सकता क्या क्या मतलब और जो उसने कुंती के साथ क्या वो लीगल था क्या प्रसाद हम तभी कुछ कर सकते हैं अगर उसके खिलाफ कोई कोई ऐफाई आर हो कोई छोटे मोटे लोग तो है ने कि बिना वज़े लॉक बें डालकर मैं उनकी परेट कर वादूं तुम समझ रहो ना खूब समझ रहों समझ रहों में मिस्री मलाई खैलू अरे चुप रहे चुप रहे चुप अरे साला यह स्वाइदर का कर रहा है अरे जब पूशन सहाब है ना हमको छोडता है नहीं आए अरे समय मिलेगा तो हम आएंगे इस्पेकर प्रिश का एंगे नहीं हम कोशिश करेंगा अपनी तर्फ मैंने पूछा है इस्पेकर प्रिश का है सर वो अभी आते हैं कि अपने यहां ने की तकलिफ क्योंकि सर हमको बोल दिया होता तो हम हाजिर हो जाते आप बैठिये ना सर बैठिये ना बैठिये हैं एक एफायर दर्ज करवानी है अरे सर आपको एफायर की क्या जुरूरत आप सिर्फ नाम बताईए लॉक अप में डा अगर आप कहते हैं तो चलो हम ही आपका एफायर लिख देते हैं आज तकरीबन बारा बजे बारा बजे एक उंडे ने जबर्दस्ती मेरे घर में खुषकर मेरी बीवी के साथ पत्तमी सी की अरे का नाम था उसका लेखो रामेश्वरी वर्मा का बेटा पंटी रामेश्वर अगरी तो फिसने का है हम यह कंपलेंट का इसा लिखूँगा आपको यहां उपर करनी चाहिए चाहिए आप यह कंपलेंट क्यों नहीं तुम लेख सकते तुम्हें नौकरी करनी के नहीं लिपको रामेश्वरी वर्मा के पेटे ने मेरी बीवी के साथ बल आतकार के याए हम कईसा लिखें के सब्सक्राइब नहीं देता अरे आप तो पस क्लास का प्यवस्था कीजिए एक आना तुम कि तुम्हारे हिम्मत कैसे ओ यहां ऐसे आने की अटे यहां से कारे भुलेट ना हां अरे साला इस चकना वकना हम कहां रखेंगे हैं तरह तरी पर अखेंगे का रहां चल चल कागाज बागज की विएस्था कर चलना रहे यहां प्रतमीजी आए मेरा इफार फार आटाला अपके सर्ण यर यहां जोकर्स मैं आईएसू सोचल सेकूरिटी इस डिरेक्टर मैं समाज की सुरक्षा का वस्टॉग तुम्हारे इंसाफ का मौतार नहीं नहीं I make the system. I dare not break the system. I will take the justice. Through the procedures established by the law in this country. I will see you all. I will see you all. What? Hey! Don't look too much, what? There is such a situation like this. No bad thing. You bastard. I will not leave you. What do you understand? The whole city is your father's father. I have a heart of their mind. We don't know that the whole city is our father. We will do something. We will do something. You don't know what I can do. Go home, man. The baby is waiting for her. Keep it up. If you need it, we can also help you. I will tell you all. Hold down, hold down. My brother, I will tell you all. I will tell you all. I will tell you all. Hello? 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 Come on. Hello? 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 Who are you talking about? Why are you talking about? What are you talking about? You are talking about 12 o'clock. Why are you talking about 12 o'clock? Why are you talking about 12 o'clock? Who is talking about 12 o'clock? No. I don't know. He is doing anything. Everyone is doing this. Who is talking about 12 o'clock? हेलो बेबी, हम आ रहे हैं, दर्वाजा खोलो नहीं तो अनर्थ हो जाएगा, हम तुम्हारे पती और बच्चे को ही माँ सकते हैं, तुम लोगों की भलाई इसी में है कि अपने मुह पे ताला ला दालो, समझ गई ने बेबी, बाइ हेलो, हेलो, हेलो अज के बाद हम यहां नहीं रहेंगे, अज के बाद हम यहां नहीं रहेंगे, सुभा होते ही साना को लेकर चले जाएगे, कहां जाएगे, कहीं भी पकर यहां नहीं रहेंगे, यहां में बहुँ डर लगता है, हमें यहां से लिए जाली बस, ठीक है, लेक्ते हैं सुगा होने आदो, जलो अंदर, आचाँ आचाँ आणे, आणा बाहर ए रभादा के वारा मम्मी, मम्मी कुंटी तुम सना को लिए अंदर जाओ जाओ ए रभादा अधार कटी शेहर में कानुन नाम की कुछ चीज है की नहीं हलो हलो शिट कर्यों अकरोल अंधार ठायस विफ्यवत आप लोगी जाओ टाव आखराना नहीं, मैं टॉच लाता हू आप है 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 बहुत कादरनाग है हम लोग ने चली जाहेंगे हैं अब जगयानी रहेंगे हमें here लगता है आप कुछ भी कीजिए हमें here लगता है ऋअब सुन रहे सुन रहेर आप कि अपने बच्ची का यस क्या चाहते आप गवर्न साब से मिलना चाहता हूं आज तो गवर्नर साब बहुत जादे बिचियें आप उनसे नहीं मिल सकते हैं पोलीस वाले मेरी शिकायद दर्जुनी कर रहे हैं कि मेरा केस क्रिम्निल है कि बंटी वर्मा ने मेरी पत्नी के साथ बत्तमीजी किया कि ए रमेश इधर आओ ये फाइल नीचे अकाउंट्स में दो देखें मैं आप से बात कर रहा हूं कि मैंने कहां बंटी वर्मा ने मेरी पत्नी के साथ बत्तमीजी किया कि मैं आप से बात कर रहा हूं पंटी बर्मा ने मेरी पत्नी के साब बत्तमीजी की है कि मेरी पत्नी का बलात कारु हुआ है यह कोई मामली खटना नहीं है मैं गवर्णरस आप से मिलना चाहता हूं अभी और इसी वक्त देखो यहां चिला कर बात मत करो यह गवर्णर का उफीस है मैंने आपको पहले ही बताया था कि आज गवर्णरस आप बहुत जादा बिजी है आप उनसे नहीं मिल सकते और वैसे भी उनको एक फंक्शन में जाना है मैं उनके लिए स्पीस तयार कर रहा हूं ठीक है आप अपन अब ही तो नहीं रहें कब तक बैठे रहें चुप चुप लगता गाड़ी आ गई कि अ कि आए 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 साहिब कि अरेइश हैंता है इनके गोड जमीन पर मत पड़ने दो महीं हो जाएंगे उठा सबी तरह देखे देके यह क्या कर सुनि आ अंप लोग य है तो सैना-बडॉड Car Cand is a कहा गल्ट कर रहा है का गल्ट कर रहे हैं अरे सहाब के गोर कंदे पर अगर करे पहले तो तो इच टेपनी को छठी का दूद याद दिला दो, अब मास दाले को एए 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 पीज़े दो, पुझे लिए दो पकड़े रो इसको, बहुत बड़े ओफिसर बनते हो ना, बहुत तिरी लो बहुत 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 बड़े ओफिसर, लेचल को बंटी भाहिक सामने, लेचल एए एए हाँ छोड़े अवकात मेरे ना रिंद्र वर्मा, और्फ बंटी, बहुत चल तो चक्की पीस रहोगा इसी के बूते बे कुदरा ना तो चल गई होगा तपदा तुमको कितना वदा है कहलो? अरे छेंज बंटी भाईया बदा सालिको छेंज छोड़ा कर देंगा बाबू तुम सब के सब में ले हुए हो मैं तुझे देख लूगा बंटी तुम तो जब देखोगे देखोगे हमने तो देख लिया सर से पाव तक देखा है बड़ी खुबसूरत है तुमारी वीबी एकदम तनाका प्रसाद प्रसाद ये तुमारी जगे नहीं है अधिया मेरी वानो तुम यहां से ट्रांस्पर लेकर कहीं और चले जाओ पकवास बंद करो सना क्यों जाओ मैं यहां से क्यों जाओ इन इन गुंडों की वजह से मैं यहीं रहूंगा और कानूनी लड़ाई लड़ूँगा कुछ नहीं होगा यहां कोई कानून नहीं है कोई तुम्हारी मदद को नहीं आएगा यह जंगल राज है यहां जंगल राज चलता है और नहीं तुम मैं हिम्मत तो उठा बंदूग और मार डालकिंग seller हिम्मत भी और पतला भी लोगा अ लेकिन अपने हसाब से कानूनी है साब से हाँ बोलिये क्या तक लिए भाई हलो सर सर मैं बहुत परिशान हूँ और इसमें हमरी का गलती है भाई नहीं सर सर मेरे साथ एक बहुत बड़ा हाथ्षा हुआ है कोई भी मेरी बात नहीं मान रहा पुलीस वाले एफएर तक नहीं लिख रहे है सर सर मेरी वाइफ का रेप हुआ है हमले रामेश्वरी वर्मा का बेटा बंटी उसने मेरी वाइफ के साब अलतकार किया है मुझे मुझे आपकी मदद के जरूरत है सर ओ हो हो यह बंटी साले बहुत नालायक है देखे आप ऐसा करिए कल सुबह आजाए हमरे बंगले पर फिर सुनते हैं आपकी तकलीफ ठीक है ठीक है सर, थैंकियो सर तो मैं बंटी की दारू की ठेके का लाइसेंस पका समझो अरे बंटी तो हमरे बिटवा जैसा है उसके लिए क्या कहना आईये आईये प्रसाद बाबू आईये बैठिये बैठिये अरे कुछ चायवाय की व्यवस्ता करो प्रसाद बाबू के वास्ते का बताएं प्रसाद बाबू आप से ज्यादा तो हम परेसान हैं इस लड़के से और सुनिये रामेश्वरी जी, अब यह आखरी बार है, इसके बाद इसने कुछ किया तो तो बस आप जानी और ये जाने और कारे बंटी तेले कुछ लिमिट पर मिठाए कि नहीं ससुरा चल माफी मांग परसाइजी, मुझे बड़ा अफसोस है कि मैंने आपकी बीवी के साथ बुलत कार किया आगे से इसा नहीं करूँगा, ठीक है? लेजिए, माफी भी मांग ली आप तो खुश है न आप? ये क्या मजाक है सर अरे इसमें मजाक की का बाद है, आप तो कमाल करते हैं परसाइज बाबू अरे भाई बच्चा है, गलती हो गई माफी मांग रहा है, माफी दे दीजिए सर इस गलती के वज़ा से मेरा घर तबाह हो गया बलतकार जैसे घिनोने अपराद को आप छोटी से गलती कहते है बच्पना? नहीं सर इसे माफी नहीं इसे सजा की ज़रूरत है जो आप इसे दे नहीं सकेंगे मेरी भूलती मैं बड़ी उमीद के साथ आपके पास आया था मैं खुद को ज़रूर ऐसा करूँ जिससे हमें इनसाफ मिले नमशकर जाने छोड़ गया इनको बार पर यह तो चोटी सी बात का बतंगड बना रहे हैं तो आप इसके बतंगड पर कंकर मारिये हाहा अगलग पर कंकर मार पर ऊवेर कंकर मारिये इसके सुष़ आपक पर कंगो कर दो आपके बतंगड़ आपके बतंग़ इसके पर कंकर हैं झाल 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 और रहार जो रहार जो जो पर दो जो एक आप दो जो दो प्रफिए एक अफिडवित कर दो मिश्टर अभी मन्यूर संग क्या यह सच्चाई असली सच्चाई होगी या पुलीस की सच्चाई जिसमें सच कम और जूट जादा होता है अरे पुलिस वाला इंसान नहीं होते कि अब तक तो नहीं देखा तुम्हें कैसे मालूम रिपोर्टर हूँ हर बात की खबर लेना मेरा पेश्रा है यह रुको रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ इसमें हसने वाली बात किया है तुम पुलीस वाले हद्गडी के अलावा क्या ते सकते हूँ बिल्कुल सही कह रहे हैं तो अतकड़ी तो लाएं ना देखा जिन्दीगी भर के लिए गिरफतार होने को तयार हूँ तयार हूँ तुमसे मिलना जुलना जो हुआ है मेरे दिल को उझतो हो गया है निन्द भी उड़ गई चैन भी खो गया है तुमसे मिलना जुलना जो हुआ है मेरे दिल को उझतो हो गया है तुमसे मिलना जुलना जो हुआ है मेरे दिल को उझतो हो गया है मेरी हरे खरकन में है समाया क्यों अपनो साल लगे पर आया दिल ना दान है समश पाया खोई चुक कैसी आया बेखुदी है क्या खुशी है क्या नशा है मेरे दिल को कुछ तो हो गया है नेंद भी उड़ गई चन भी हो गया है तुमसे मिलना चुलना जो हुआ है मेरे दिल को कुछ तो हो गया है ला ला, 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 ल दिल की बातें लबों पे आएं, कहीं सब कुछ ही बदल न जाएं, बेगाने अपने बन जाएं, दिल घब राएं हाएं क्या समा है, क्या सोहाना सिलसिला है, मेरे दिल को कुछ तो हो गया है नेंद भी उड़ गई, चैन भी खो गया है, तुमसे मिलना चुलना जो हुआ है मेरे दिल को तुछ तो हो गया है, तुमसे मिलना चुलना जो हुआ है अच्छा एक बात बताओ, अगर तुम अपनी इस प्यारी सी पुली सपोर से 24 गंटे दूर होगे, तो ऐसी कौन से क्या मता जाएगी रीना, ये क्या क्या हरी हो तुम, बताओ, बताओ ना प्लीज रीना, बात 24 गंटे की नहीं है, बात उसूलों की है, मैं ड्यूटी के लिए कभी लेट नहीं होता हाँ, तुम क्यों लेट होगे, तुम्हे तो इन चोरो चको की शकल मुझसे जादे ही पसंद होगी ना वैसे आजकल औरती भी डकैती करने लगी है, और एक हाथ तो देखने भी खूपसूरत है सरा, मैं भी तो देखो, कौन है जिसे तुम्हारा दिल जीत लिया इस दिल को तो तुमने कैद कर रखा है, अब ये भाग कर, कहां जाएगा तुम मिर ले एक तिन रुक चाओना, एक दिन नहीं नहीं रीना कुछ जरूरी काम है एक दिन, प्लीज, देखो मैंने आस तक तुमसे कुछ नहीं मांगा है प्लीज, प्लीज, ठीक है लेकिन सिर्फ एक दिन के लिए रियली? I love you ये सब कैसे हुआ? ये सर, हां? क्या हुआ यहां पे? आप कभीले के लड़के को कल राठोर साब ने गरफतार किया जब कभीले वाले उसकी रिहाई के लिए तो राठोर साब ने गुस्य से उन पर गोलिया चलवा दे Oh my god, राठोर! का है राठोर? सर, वो कल साही ना पता है Mr. Singh, we demand an explanation इतनी गयर जिमेदारी एक IPS officer से? Home Minister को explanation चाहिए हाथसे के वक्त आप कहां थे? सुना है आप किसी औरत के साथ थे Mr. Singh, ये inquiry commission आपको इस हाथसे के लिए दोशी ठहराता है और आपको छे महिने के लिए सस्पेंड के जाता है अगर आप चाहें तो अपने पीछे के दर्वाजे से जा सकते हैं Technology यह यही अथेले है यह को स्वेछ, अभी मन्यू नोट फेह। ना तुम मुझे एक दिन रुखने के लिए कह दी, ना मैं रुखता और ना ये सब कुछ होता है। ये सब तुम कह रहे हो? तुम इन सब के लिए मुझे कसूरवार ठेहरा रहे हो। तो और किसे कसूरवार ठेहरा हूं? अपने आपको? अभी मन्यूँ ठीक है शाहद ये मेरी गलती थी मेरी बेवोकूफी थी के में तुम्हारी बातों में आ गया ओके अब भूपर है कहसान करो मुझे अकेला छोड़ दो अजस्सली में अलोग हलो मिस्टर सिंग प्रधान हेर हलो सर बंटी का एरेस्ट वरंट हमारे पास है क्या येस विगाट दा एरेस्ट वरंट वाव ये तो बस आगास है सर आगे आगे देखें क्या होता है अख़वार वाले हंगामा कर रहे हैं सारी दुनिया को पता है के बंटी वर्मा कहा है सिर्फ अपनी पुलिस डिपार्टमेंट इस बात से अंजान है उनके हिसाब से इस एपसकॉंडिंग पुलिस डिपार्टमेंट के लिए बहुत ही शर्मनाक बात है ये अब सारी जिम्यदारी हमारे कंधों पर है आखिर कहां मिलेगा ये बंटी वर्मा सर अगर बात ऐसी है तो क्योंना हम अखभार वालों से ही पूछ ले वैसे 21st century times की रिपोर्टर मिस्स रीना क्या हम उसको इंटरोगेट कर सकते हैं हम्म नॉट बड़ आइडिया मुझसे बदला लिने का और कोई तरीका नहीं मैं समझी नहीं यह क्या है यह मेरा काम है किसी पर कीचड उछालना कब से तुम्हारा काम होगे देखो भी मन्यू मुझे इसमें कोई काश मुझे इस कमजोरी को दूर करने का एक मौका मिल जाए मुझसे जितना होगा मैं करूंगी अगर मुझे बंटी के बार में कुछ भी मालम पड़ा मैं पुलीस को जरूर बताऊंगी प्रॉमेस प्रॉमेस ओके ऐख घुए ओके प्रॉमेस नमस्कार तेकिए इस बार हम रैली नहीं करेंगे रैला करेंगे आपोजीसिन को मूह तोड़ जवाब देंगे पैसा जो है वो पानी की तरह बहा देंगे लेकिन एक बात सुन लीजिए भीड जो वो है दस लाग से कम नहीं होनी चाहिए होगी जी बिलकुल होगी मही लविंग मैं समालूगी इस बार बंटी को भी तो कोई जिम्मा दीजिए आप भी जो है कमाल करती है रामेश्वरी जी इसको जिम्मेदारी सौप है और वो भी हमरी रैली का तो खुदाई अपनी चवी बिगाड़ चुका है दारे बंटी और कोई नहीं मिली थी का तुझे आईएस की बीवी मिली थी सरकार गिराएगा का हमरी सरकार बंटीविया को कम अता किया अरे चाहे तो अकेले ही रैली में बहुत बड़ी भीर जूटा सकते हैं फिलार मुझे यूथ विंग का जिम्मा दीजिए और देखिए हम क्या कर सकते हैं ठीक है दे दिया लेकिन जरा दिमाग लगा के आप फिर से सोच लीजिए ये मत भूलिये कि इंटीविच अपने के बाद आपकी सिंदेगी का ये पहलू सब के सामने खुल जाएगा और आप शायद भूल रहे हैं कि इस बात का इस बच्ची पर क्या असर होगा ये सब सोचकर ही मैंने तुम्हें यहां बुलाया है मैं नहीं चाहती जो मेरे साथ हुआ वो किसी और के साथ हो ठीक है अगर आप यहीं चाहती है तो ऐसा ही होगा मैं देखती हूँ कौन है रीना वो मैं हूँ अरे आप यहां कैसे बस यहां से गुजर रहा था तो मैंने सोचा सना के लिए कुछ लेके चले अच्छा बेटा अंदर जो अच्छा मम्मी इनसे मिले यह है रीना हम मिल चुके हैं अच्छा बैठिये मैं चाहे लेकर आती हूँ नहीं नहीं शुक्रिया फिर कभी अभी मुझे ड्यूटी पर जाना है एक बार ड्यूटी पर देर से जाने की बहुत भारी कीमत अदा कर चुका हूं अच्छा चलता हूं नमस्ते कब से जानती हो इने दो साल से बहुत प्यार करती हूं ना मैं नहीं जाती तुम दोने की बीच क्या हुआ और नहीं जानना चाहती हूं बस सिर्फ इतना ही कहूंगी अपने प्यार को कभी खोना मत आइए मिस्टर ब्रिजबूशन इसमें असली आरेस्ट कितने हैं और नकली कितने हैं हम कुछ समझा नहीं सर समझी नहीं मिस्टर ब्रिजबूशन अगले 24 गंटे में मुझे नेक्सलाइट सेच्वेशन पर फाइल चाहिए और वो भी असली वरना मुझे आपको दूसरे ढंग से समझाना पड़ेगा ठीक ह हम यह फाइल ले जाओं क्यों नहीं जरूर अरे अरे यह क्या कर रहे हैं आप सर यह वही जो आपने विश्वनाद प्रसाद के अफायर के साथ किया था यह नाम आपने जरूर सुनाई होगा नहीं सर हम यह नाम पहले नहीं सुना हूं मिस्टर विश्वनाद प्रसाद एक आयस ओफिसर थे जिन्होंने आत्मात्या किया क्योंकि उनकी बीवी का बलातकार किया गया था और जब उन्होंने एफायर दर्ज किया तो आपने उस इसका बतलब आप उनको जानते थे मिस्टर ब्रिजबूशन एक आदमी ने अपनी जान दे दी क्योंकि उसे इंसाफ नहीं मिला आपकी वज़ा से मैंने कसम खाई है कि मैं विश्वनाद प्रसाद के अधूरे काम को पूरा करके रहूंगा मैंने सुनाए कि तुम्हारे अंदर बहुत सी सच्चाई छिपी हुई है अगर विश्वनाद प्रसाद के मौत के पीछे की सच्चाई मुझसे छिपाई तो उसे आपकी हलक से बाहर निकालेंगा देखो बीटिया सना की परवरिश्ट तो तुम्हें ही करनी है लेकिन ये ठीक नहीं है बेटी खुद को पहले संभालो तुम तुम ऐसे क्यों नहीं करती आश्रम में आकर काम में अपना हाथ क्यों नहीं बटाती हाँ क्योंकि उसे तुम्हारा मन भी लगा रहेगा और सना बीटिया को भी अच्छा लगेगा क्यों बीटिया मम्मी मम्मी वो क्या है बेटा वो मैं बताता हूं अगर कोई भी मुसीबत में आ जाए और उसे बजाए तो आश्रम के सारे लोग उसकी मदद के लिए आ जाते हैं समझी हाँ अच्छा कुंती जी अब मैं चलती हूं अच्छा रीना क्या मैं तुम्हें छोड़ सकता हूं ठीक है चलता हूं नमस्ते यहां कब से हो बस एक हफ्ता ही हुआ है उस हाथसे के बाद तुमने कभी मुझे फोन ही नहीं किया किस मुझे करता अब तक अपने आपको दोशी मानते हो क्या किसी को दोश देने के जरुवत नहीं है जो होता है वो मुकद्दर है और हमारा फिर से मिलना वो भी मुकद्दर है क्या हुआ क्या हुआ आम सॉरी हमारे बीड जो कुछ हुआ है उसके लिए क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ चुन्री लहराई तो दिल धक धक करता है चुनरी लहराई तो दिल धक धक करता है मैं तेरे मिलने से पहले दिवानों नहीं था चुनरी लहराई तो दिल धक धक करता है चुनरी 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 लहराई तो दिल धक धक करता है दिल धक धक करने से मुझे को कुछ होता है मैं तेरे मिलने से पहले दिवानी नहीं थी चुनरी लहराई तो दिल धक धक करता है बिन कहे तुने क्या कह दिया होश में अब नहीं है जिया हम गले जो मिले आशिते के गुल खिले मिट गई एक फल में दूरिया जूरी जूरी जब खनके तो तिल धक धक करता है दिल धक धक करने से मुझको कुछ होता है मैं तेरे मिलने से पहले दिवान नहीं था जूरी लहराई का दिल धक धक करता है कह दूरे से पहले में चैने आए न तेरे बिना काटने से कटे ना दिना देखता हूँ जिधर आए मुझे को तू नजर तू मेरी जिन्दगी है मेरी जान चिनरे चिनरे चिनरी चिनरे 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 तू मेरे लहदा एकू तिल्वात बढ़ पर आए तिल्वात बढ़ higher user मज प्या बज़ो होता है अच्छा आप में चलती हूँ पाई एबन्टी भया अरे बन्टी भया यह तो वही लड़की है जो आज कल में खिलाब बहुत लिख रही है इसका फिलाज कर दे है छर्ट साली को ठोजन्दे क्या थे हलो बेवी तुम? हाँ हाँ कलम क्या उठा लियो कि तुम तलवा से टखराने चली हो यह खुबसूरत सकल है ने तुमारा चील कवों को खिला देने समझी? कि जुबान बंद रख वरना बो अहल करूगा कि तुम्हारे इस सदार भी तुमको पहचान ने पाए कि याद रख चलता हो तुम्हें पूरा यकीन है कि वो बंटी ही था हाँ बिमनियो मैं इसका चेरा कैसे भूल सकते हूं इसका मतलब वो यहीं कहीं आसपास होगा सुनो पूरे शेर में नाका बंदी कर दो कुए जल्दी कमान इस बार वो हाथ से नहीं निकलना चाहिए तुम यही रहो मैडम के साथ यही रहेगा तुम्हारे साथ परिशान होने की कोई जरूवत नहीं अभी मनियो तुम कहां जा रहे हो इन लोगों ने अपनी ताकत की बहुत नमाईश कर ली अब मैं अपनी ताकत आजमा के देखता हूँ अरे इस सला बिरुज बुसनमा जो है ना आजकल बहुत अकेले-अकेले माल खा रहा है आपको पता नहीं नहीं पहूं सीयम तक है. चीफ मिनिस्ट नहीं की. आधी टर बताते हैं अपको अरे चीफ मिनिस्टर अरे फों करके बताते हैं आपको तोड़ायए दिमाग खराब गटया है थो है कें के अरे बंडिकार नहीं मालूबं ह duż नहीं मालूम हाँ नहीं मालूम लहनल कैसे फिरत में अपड़र्क喉स्तिनलगे हें गडुश्च Лत भंटेंता ह। बताता हूँ बाहर जाने के दो रास्ते है एक दो आस्पता जा तु मेरे साथ दो सेकंड देता हूँ दो सेकंड ख़ड़ चलता हूँ वकात मेरे इंस्पेक्टर वकात में तुगा मालूम नहीं कर रहा है किसकी माता ही है रह अभी मन्यू ठांस यह कर रहा हुज interests सद्धा दो अंदर दाले को मैं जानता हूँ यह कौन है अंदर दाले को सब गारा सकते कीप घयाँ रहनाने, पर दाले रहना नत्याँ था अदहर रहत वी अढ़रrukt चल बता ऑचम्स को चाहँ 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 चुदु नगहा रही कर दो अगर है तुमको खाकी का चाहे तुम्हारी कई और न इसावर न इसावर मेगे ओ लिए तु अ तु झालेट! झाल! झाल! गंटी अब ये वजाएगा तेरी घंटी यह आज जी आज अजिए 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 कोई बात ने मारी है आजिए है सता है zus जुरो मैं यो जुरू है हट जातुम हट जाओ औरी बटी तेरे लिए मैं मार भी खा सकता है वक्त की खामोशी को मजबूरी मत समझना खादी की आउकादी क्या है जो खाकी को मिटा सके मैं दुस्तान का वो सिपाई हूँ जो मिटकर भी इनसाफ दिला दे अविए अविए योजी इस देखे नहीं आए यहां जोना प्रूप्छा गज्दी को यहां देखें इसे यहां आए यादे मैंने क्या कहा था कि उनकी नकली जीत को हार में बदल दूँगा यह पहला कदम है अगर आप नहोंते तो शायद यह भी नहीं होता मैंने सिर्फ वही किया जो मेरा फर्स था अब बस कानून अपना फर्स निभा दे तो आपको न्याई मिल जाएगा अभी मनिऊ अभी मनिऊ अभी मनिऊ कहा हो देखो मुझे कुछ गंडर ने घेलिया है फ्लीज चल दिया आओ रीना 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 बेड़ अभी मनियो अभी मनिऊ तुम भीक तो ना रीना कुछ बताओ रीना अरे मैं तो मजाग करी थी मजाग यह कैसा मजाग है मुझे ऐसा मजाग बिल्कुल पसंद नहीं अरे तुम तो नाराज हो गए और क्या तुम ने यह भी नहीं सुचा कितना परिशान हो जाओंगा मैं स्टुपड negative abhimanyu I'm sorry abhimanyu I'm sorry ABhimanyu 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 I'm sorry BABBA I'm sorry I'm sorry.. I'm sorry I'm really sorry git नजर का मिलाना मोहबत है नजर का झुकाना मोहबत है तुम चाहे जिसे पूछ लो मेरे सनम तुम चाहे जिसे पूछ लो मेरे सनम युँ दिल को चुराना मोहबत है यू नजदी को आना मुहबत है तुम चाहे जैस कुछरो मेरे सरम तुम चाहे जैस कुछरो मेरे सरम यू मुझ को सताना मुहबत है नजद का मिलाना मुहबत है आशिक बनाएं मुझ को तेरी अदाएं तुझ को बुलाएं मेरी पेचेनवाहें जाने की डर लगता है है इसमें खुदी से यू करना पहाना मुहबत है यू जुलुफे गिराना मुहबत है तुम चाहे जैस से पूछ लो मेरे सनम तुम चाहे जैस से पूछ लो मेरे सनम यू दिल को चुराना मुहबत है यू नजदी को आना मुहबत है तुम चाहे जैस से पूछ लो मेरे सनम तुम चाहे जैस से पूछ लो मेरे सनम यू मुझको से नाना मुहबत है नजर का मिलाना मुहबत है अरे ढंक से चारा खिलाओ रहे भाइस को कुछ ज्यादा ही मन मानी कर रहा है सुहान बाबू थोड़ा अच्छा से समझाना पड़ेगा उदे को साला कैसा धोती उठाए चला रहा है आये आये सुहान बाबू खुश रहिए बैठिये अरे कुछ चाय चुपला भई इनको जो रहे चाय ले क्या हो तो बताया नहीं हमको राज-काच का इसन चल रहा हम रहा का बोले सरकार अपने लोगी बदनामी पहला रहा है इक का पहली बुझा रहा है रहे साफसा बोलना आप पत्याईएगा नहीं सरकार तू बोलतो सही अब का बोलें अपने इस सुहाबन बाबू है ना ट्रांसफर पोश्टी में एकदम पैज़े का गरदा चुड़ा दिये है अरे साला जुट बोलता है का तब में न कर रहे त यूसरो पीड़ में छूपर भोगता सिरकार पूचिय कि इसेब्याने पर पाइसाघाते हैं और फेला दे चलते हैं कि इम को पैसा देना पड़ता है कि रिकास हुरा है हम कि लगता है बठाब का घबला कि इस बाल झो ऑध कि लेए कर जा ही ए हाँ खुछ रही है बचाओ पक्ष और लोक अभी हो जक दोनों की डलीले सुनने के बादालत इस नतीजे पर पहुंची है कि नरेंदर वर्मा और फबंटी और उसकी मारामेश्वरी वर्मा निर्दोश हैं क्योंकि इनके खिलाफ अभी हो जक पक्ष ठोज सुबूत पेश करन मुझे है कि उस दरंदे को सजा नहीं दर्वा सकी मैं कितने खुश थे हम कि खुख मैं हारगय Bel सर्च का की कि जब तक सूर चांड रहेगा बंटी तेरा नाम रहेगा यहीं नारे लगा निदे लो部 हमारे रियाई के बाद जबकि यह सच है कि हमने किया है कुन्ति का वलतका फिर भी लोग कर रहे हैं हमारी ज़ेखर क्योंकि हम हैं यहां के बेताज बाइशा अरे यादब जी थोड़ा खेनिया तो बनाईए खड़े खड़े ससर के कोड़ दुगा है हमारे तो बनाते हैं बनाते हैं तो मतलब हार मान ले और चुपचाब बेट जाएं यही कहना चाहते हैं अब मिस्टर सिंग मैंने सर्विस से रिजाइन करने का फैसला कर लिया है मैं रिजाइन नहीं कर सकता है मैं इतना कायर नहीं हूं कायर तो मैं भी नहीं हूं मिस्टर सिंग कि अगर मैं अपना फर्ज नहीं निभा सका तो ना सही लेकिन मैं अत्याचार का साथ नहीं दे सकता कि और वैसे भी मेरा दिल डिपार्टमेंट के काम से उप चुका है इस सब की कोई ज़रुरत नहीं है यह देखिए यह रही बंटी की परसनल डायरी की रिसीट जिसमें उसने खुद लिखा है कि उसने कुंती के घर में घुसकर उसका बलतकार किया क्या यह क्या कह रहे हैं तुम मैं सच कह रहे हूं उस टायरी को मैं अभी भी पूलिस हैर्ट कोड़े में जमा करके आई हूं अब आप लोग बंटी को गिरफ़तार कर सकते हैं आज बहुत खुशी का दिल है खुशी इस बात की है कि हमारे सी एम श्रीछंद्रमोहन बाबू के उपर एक किताब लिखी गई है इस किताब में उनके व्यक्तित्व के बारे में आपको काफी सारी जानकारी मिलेगी अब मैं सी एम सहाब से गुजारिश करूँगी कि वो इस पुस्तक का विमोचन करें चंद्रमोहन बाबू की चंद्रमहन बाबू की यहां आयोई सब जन्ता को हम परणाम करते हैं और आप से कहना चाहते हैं कि बंटी एक ऐसी मा की संतान है जो समाज सेवा के लिए इस पूरे राज में विख्यात है और बहुत बड़ा काम किया है वो यह किताब लिखके तो अब हम बंटी के मूं से सुनते हैं कि वो क्या लिख था इस किताब में हमरे बारे में तो भाई बंटी आओ तुम्हा ही बताओ का लिखे हो इस किताब में बंटी भाया की मेरे प्यारे दोस्तों नमस्कार अब यह मुनासिब तो नहीं लगता कि इतने बड़े बड़े दिगजों के पीच में ज़्यादा कुछ बोलू लेकिन मैं आप सब एक्षा करूंगा कि आप मेरी किताब को पढ़ें खास करके इनके चरित्र के बारे में अभी इने अरस्ट नहीं कर सकते जी सब मेरे पास आप दोनों का आरेस्ट पॉरंड़ी सब दिल्ली से कॉल है दिल्ली से हलो सर मिश्र पुर्धान आपके लिए इंस्टक्शन सा कि आप रामेश्वरी को आरेस्ट नहीं करें पट सर विया गॉट एविडेंस यहां सरकार खत्र में है आपको पता है ना कि कोई लेशन की सरकार है मगर सर मेरी बात सुनिया सर मुझे कुछ नहीं सुनना आप सिर्फ इंस्टक्शन फॉलो कीजिए आपको यह एक्शन नहीं लेंगे एक्स्कूज मी यस सर अभी ने अरेस्ट नहीं कर सकते हैं पर क्यों नहीं सर उपर से ओडर है आये क्या ओडर है सर रुकिये मिस्स से लेकिन हमारे पास एविदेंस है सर मुझे दिल्ली वापस बलाएं क्या बात है एस्पी सअहब अब जब कि पुलिस के पास में रमेश्री देवी का गिरफतारी वारेंट है तब आप उन्हें गिरफतार क्यों नहीं करते हैं है इन्म है इन्हें गिरफतार नहीं जाएगी सरवकार खत्र में है गिर जैस साली ऐसी सरकार हम तो बस कानून के पुतले बनकर रह गये हैं रमेशोरी जी सुना है पुलीस आपके खिलाफ गिरपतारी वारेंट लई थी इसके बारे में आपका क्या खैल है अरे भाई ये सब बे बुनियाद बाते हैं सडियंत्र चल रहा है हमारे खिलाफ हमें बदनाम करने की साजिश है ये मगर हमें कोई डर नहीं हम तो बस जनता के सेवक हैं क्या है भाई आप लोग कहें एक प्रतिष्टित महिला से इस तरह के सवाल करके छेड़ रहे हैं सर्म नहीं आती का जाके पूछे अपनी अम्मा से कोई माँ अपने बेटे को बलातकार करने में मदद करेगी और एक बात बताईए किसने का आप से के बलातकार हुआ है और अ माफी चाहता हूं इस अच्छाई और बुराई की लड़ाई में सियासित की जगा भूल गया था मुझे हमेशा अपने उसूलों पर गर्व रहा है लेकिन आज मैं अपने उसूलों को भूल कर आप से कुछ कहना चाहता हूं अपने आपको इनसाफ दिलवाईए जीत हासल करने के कई तरीके होते हैं आप भी एक तरीक अपना लीजिए कानून अपने हाथों में लीजिए हाँ ये सब मैं कह रहा हूं क्योंकि इस जंग में मैं आपके साथ हूं जब वर्दी और कलम दोनों छूट के सामने चुक जाते हैं तो उस वक्त इनसान के हाथ में सिर्फ एक हाथियार बच्चता है उसके अपनी ताकत आज हम एक होकर उस ताकत का इस्तिवाल करेंगे अभिमनी जो तम कह रहे उसमें बहुत खत्रा है इस खत्रे का सामना करने के लिए तयार हूं लेकिन कुछ करने से पहले मुझे अपनी एडिटी से दिली बात करने होगी तो चल्दी करो वक्त बहुत कम है हलो हलो एडिटेट्स साब में रीना बोल रही हूं हाँ? ही रीना बोले हूँ मैं आपसे एक इस खबर शापने के पर्मेशन चाहते हूं जो आप तिक जोनलिजम के एथिक्स के बाहर है एथिक्स के बाहर है? ऐसा के काम है? देखो यह थीक नहीं है सब प्लीज हां फेट इन्मी सर ठीक है लेकिन अपनी पूरी जुम्हेदारी का ध्यान रहे ओके हलो कुंती जी मेरीना बोल रहे हूं हमने मिलकर कुछ ऐसा सोचा है कि ताजी क्या से नी पेचाने है अपको बोलिये कैसे याद किया कब मिला है बोलिये मैडम क्या है सो रही हूं मैडम फोन है कह दो सो रही हूं सियम साब का फोन है मैडम हालो का हो रहा है भाई तुमने बंटी का सरकार गिराएगा हमरी अरे अब क्या कर दिया बंटी ने इल्लो सारी लंका जल गई ने ख़बरी नहीं अरे अख़ार नहीं पड़ी हो का आज का अरे बोलो भाई बंटी से अपनी हरकोतों पे तरह लगाम लगाए कब तक पचाते फिरेंगे हम उसको सुक्या बंटी कान हलो बेबी हलो बच्ची है समझती नहीं आज यह आज यह ना आज इंडी स्टाइल में है क्या कर रही है क्या कर रही है पिछली बार सब कुछ चल्दी हो गया था ना आज सब आराम से होगा हुआ क्या कर रही हो क्या कर रही हो क्या कर रही हो वहीं जो मुझे बहुत पहले करना चेहे था क्या कर रही हो बोड़े हरामजादी वीपे लिवें तो हरा परेखर एप बताता हूं क्या होता है प्रार सारी हरामजादी करते हो भी तयर कर्परात century करते हो चलjob मेरे खोड़ाड है प्रफघ्थ बहुत कहते हैं। तेरी लिए तो नहीं… क्या हो.. वो क्या हुआ? वो क्या हुआ? शलाँ! कम वे ले? नारी धर्ती, नारी अंबर, नारी ही संसार है, नारी दुर्गा, नारी काली, नारी तारणहार है म, माफ करदो मुझे, माफ करदो, माफ करदो, माफ करदो ती, माफ करदो तुझे अजया, कामीने, नारी आए, नारी वारा हाँ कि अपर कि मुझाए और अर्व। पगड साली राम जादी को तेख, साली पहले थेख, साली पहले फोन कर बुलाती है उसके वाद आज चलाती है तुमारा तो जिस दिन मैंने चरनामृत पिया था ना उसे दिन परसाद खाके तुम्हारा सुहाह कर देना चाहिए था स्वाहतो में तुम्हारा करूटबकी तुम्हें ऐसी मौद दूँगी कि तुम्हारी खांदान की औरते बेटा उनमे भीकत्राॉप यह साली, लेजा साली को, और जम तुमको बचावर में नचाते हैं, चल, साली हराम चादी, क्या संधुती क्या, देख जन्ता देख, बहुत चिला रही थी, बहुत अबाज उठा रही थी, और जुसी जन्ता के सामने में तेरा क्या-क्या उठादा हूँ, देख, ये बंटी ये मैडम जी का करना है, अब देखो, हम तुमको फ्री सो दिखाते हैं, फ्री सो, फ्री सो, इका उते बंटी विया, तुमको नहीं बता, ना, तुमको भी नहीं बता, देखो क्या होता है, कुंती जी, प्लीज कुंती जी, हमारे बच्चे फ्री सो देखना चाहते हैं, आप तेरी नजर इस छाती पर गिरेगी ना, तो अपनी मा की छाती आत कर कमी ने, जिसका दूद पीकर आज तू इस घिनोनी हरकत के काबिल हुआ है, अरे गलती तुझ में नहीं, उस दूद में हैं, जो जहर बन कर तेरी नस नस में दोड़ रहा है, जा, अपनी मा से पूछ कर आ, कि किस फ्रीशों की पैदाईश है तू जा, साली हराम जादी, नंगा न जाओंगा बजार में तुमको, कर, और कर भी क्या सकता है तू, उस दिन मेरे कपड़े उतार कर मेरा जिसन देखा था न, हाँ, आज तू मेरी शक्ती का कहर देखेगा, रुक, बहुत हो गया बोल पहला है, साला एसपी फिर तू अगा बीच मेरे, एक फोन पे एक फोन पे वर्दी उतर बातेंगा था, लगता है तू पिशली बार के मार भूल गया है, यह वर्दी किसी रंडी की साड़ी नहीं है, जिसे कोई नेता या मंत्री चप चाहे, इलेक्शन का टिकेट देकर उतार ले, तेरी तो गर्दा थोर साले को, लेच में आटे हैपान जाटेजार वे खर्दी चल्क उत्वा개 मा शुल्क उत्वां बाटばたतार लेदन आछ वर्दी बाटोरा वर्दी ढारा रद Lebanon अज़ बड़े फिर्ण करने उड़े पल्ड भाइक ख्रण को बार कि नड़ेट्ड लाइक लाईक बार कि अड़े देख़े पीज़ेट्डे की देख़ेट्डें वियल प्याओे लादोगे शोड़े लुचे हम वियले प्लाइक बढ़ हो जढ़ हो나 पुमैन उडाते हैं जुल्म का जब भी पता का दुनिया में लहराया है युग युगों में जौहर अपना नारी ने दिखलाया है वद किया है हर कदम पर जुल्म करने वालों का हल किया है नारी ने दुनिया के हर सवालों का आई है मैं, आई है इन। चौता है कि मेरे बेटी को बचावा रन जनताव से माड डालेगी मैडाम आप फिकर मत करो हम उसको बचा के लाता हूं तो जाओ यहां खड़े-खड़े क्या करें हो जलो अभे है हटा यहां से रस्तादो जाड़ जाले दो रस्तादो मैडम जनता बगावत पर उतराइए हमको गुष्ण नीजे रहे बगपद बंकरो ब्रिज मुशन मेरे बेटे को आपका लोगे मर जाएंगे तो जिम्मा किसका है मैं कुष्ण जानती मैंने तुमसे कहाना फायर करो वनना पर चॉक में नंगाना चाहूंगी ब्रिज मुशन ज कोई फायर नहीं करेगा इंस्पेक्टर यह लोग मेरे बेटे को माँ टालेंगे आप घबराइए मत आपके बेटे को मरने नहीं दूँगा मिस्टर ब्रिज भूशन जी सर गाड़ी में बंटी के दोस्त है उन्हें हस्पताल लेंगे आप गबराईये मत आपके बेटे को मर सब्सक्राइब लेकिन सरा हम यहां कंट्रोल से आप कहते हैं तो हम जाते हैं मैडम हम जा रहे हैं कि यहां खड़ खड़ क्या कर रहे हो तेरे बेटे को बचा वह उसे मार डालेंगे हम तो सिफ कानून के रक्षक हैं और कानून आपके हाथ में वैसे आप कुछ भी कर सकती हैं लेकिन मैं भरोसा दिलाता हूं कि बंटी को मरने नहीं दूपर तुम्हें दिखाए निदे रहा हूं से मार डालेंगे उसे बचाओ गवराईये मार मैंने बोला ना तुम जैसो को सीधा करना आता है मुझे धरिये मत सही वक पर जाओंगा मैं है चंदरबाबू रामश्वरी बोल रही हूं है रामश्वरी जी भोल यह यह पुलिक बंटी को मार डालेगे और यह इंस्पेक्टर या क्षटेकर नहीं कर रह asynchron कुछ झबनाहीं दे करें bathrooms करिए आई कमबक मोबाइल वा का सिग्नल वा भी ठुट जाता है बार बार हलो हलो पब्लिक बढ़ी कुछ सुनाई निदर आए बाद मा बात करिये कि अज़े ने चोड़ूंगी चाहे दो किस किस से माफी मांगोगी तुम बोलो किस से माफी मांगोगी तुम्हारी वजह से मेरी बसी बसाई जिन्द के उचड़ गई उसके लिए माफ कर दू बोलो तुम्हारी वजह से मेरे पती ने आत्मा हत्या कर ली उसके लिए माफ कर दू पूल कमीने आज तुम्हें इन सब के सामने कहना होगा कि तुमने कितने पाप किये पॉल तुमने सब कर राबजाते तुमनos अब लुक्त अब जोड़ूंगी यह मेरे पती आज आरहे है यह उनी को अशूल था हाई यह उनी को उसूल था मुझरम को सजा कानून देगा अब यह पूरी संदगी जेल में साड़ेगा यही इसकी सजा है चल्ड़ू इसके आचल से है जरते हर घड़ी ममता के फूल शद्ध से माथे चड़ालो नारी के चरणों की धूल खीचते है जो भी आचल देवी रूपी नारी का वद करो वद करो उस पापी अत्याचारी का कि अधिए अधिए जीती रहो बेटी जीती रहो अधिए आशिरवात दीजिए कि ये काले बादल फिर हाँ अधिए दूट हमारी जिन्दगी में आए बेटी मैं तो सिर्फ दूआ कर सकता हूं कि जो कुछ भी तुमने देखा सहाथ उसका साया भी तुमसे दूर रहे बस हाँ इस पच्ची को एक अच्छी जिन्दगी देना तुम दोनों कल जा रहे हो जी कल सुबह साथ मिना हम दोनों का मिलन भी एक तरह से आपके वज़े से ही हुआ है और अगर हमारी जरूरत पड़े तो जरूर बताईएगा बताओगी ना हां अच्छा झाल झाल